नमस्कार, आप देख रहे हैं TNP NEWS. मैं हूं आपके साथ दीपिका ओझा। चलिए शुरुआत करते हैं खबरों की। सुप्रीम कोर्ट ने देश में प्रवासी मजदूरों की खराब हालत और भूख से होने वाली मौतों पर चिंता जाहिर की है। इस पर जस्टिस एम आर शाह और जस्टिस बीवी नागरत्न की पीठ ने कहा कि राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम लागू होने के बावजूद भूख से मरना चिंता की बात है। अभी भी लोग पेट पर कपड़ा बांधकर पानी पीकर भूख मिटाने को मजबूर हैं। कोर्ट ने कहा कि देश के सभी मजदूरों को राशन कार्ड देना चाहिए जिससे वे कम पैसे पर या फ्री राशन पा सकें। दरअसल सुप्रीम कोर्ट ने कोरोना काल में प्रवासी मजदूरों की खराब हालत के मुद्दे पर खुद संज्ञान लिया। कोर्ट में पेश न्याय मित्र ने कहा कि अभी भी प्रवासी मजदूरों की भूख से मौत के मामले सामने आ रहे हैं। वहीं दिल्ली की Kejriwal सरकार की मुसीबतें एक बार फिर से बढ़ सकती हैं। दिल्ली के उपराज्यपाल विनय कुमार सक्सेना ने नई Excise Policy के खिलाफ CBI जांच की सिफारिश की है। दरअसल आरोप है कि Kejriwal सरकार ने नई Excise Policy के जरिए शराब लाइसेंसधारियों को अनुचित लाभ पहुंचाया है। बताया जा रहा है कि LG वी के सक्सेना ने मुख्य सचिव की रिपोर्ट के बाद CBI जांच की सिफारिश की है। इस रिपोर्ट में कहा गया है कि नई Excise Policy में नियमों की अनदेखी कर टेंडर दिया गया। इतना ही नहीं, इस रिपोर्ट में मनीष सिसोदिया की भूमिका पर भी सवाल उठाए गए हैं। वहीं मध्य प्रदेश में निकाय चुनाव के परिणाम आ चुके हैं। बीजेपी कांग्रेस दोनों ही जीत का जश्न मना रहे हैं, लेकिन पेच अभी भी फंसा हुआ है। तीन सौ सैंतालीस में से सत्ताईस निकाय ऐसे हैं जहां किसका राज होगा यह अभी भी तय नहीं हुआ है। यही नहीं, कुल मिलाकर एक सौ पांच शहरों में किसी को भी स्पष्ट बहुमत नहीं मिली है। यहां बीजेपी कांग्रेस को तीसरा मोर्चा या निर्दलियों के साथ नगर पालिका अध्यक्ष, नगर परिषद अध्यक्ष या निगम अध्यक्ष बनाना पड़ेगा। कई जगह दोनों पार्टियों के पास बराबर पार्षद हैं या एक दो का ही अंतर है। ऐसे में किंग मेकर बनने में निर्दलियों की अहम भूमिका रहेगी। एशिया कप की मेजबानी को लेकर छाए बादल अब छट गए हैं। बीसीसीआई ने साफ कर दिया है कि इस टूर्नामेंट का आयोजन अब यूएई में होगा। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड के अध्यक्ष सौरव गांगुली ने एपेक्स काउंसिल की बैठक के बाद इस बात की जानकारी दी। एशिया कप की मेजबानी की बारी इस बार श्रीलंका की थी, लेकिन वहां के आर्थिक हालात अच्छे नहीं हैं। लंकाई बोर्ड भी इस बात को साफ कर चुका है कि वह स्थिति में नहीं है कि टूर्नामेंट का आयोजन करवा सके। बोर्ड की ओर से कहा गया है कि देश के पास विदेशी मुद्रा नहीं है और इस वजह से वह एशियाई कप की मेजबानी करने में सक्षम नहीं है। चलिए फिलहाल के लिए इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। खबरों को विस्तार से जानने के लिए हमारी वेबसाइट W W W dot T N P news dot in पर विजिट करें। धन्यवाद।